हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस video पर मैं आपको दिखाया हूँ कैसे आप wink app को यूज कर सकते हो एंड wink app को यूज करके कैसे आप अपने वीडियो की क्वालिटी को इन्हेंस या इम्प्रूव कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना और चलिए अब हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो wink app को कैसे यूज़ करना है, कैसे इसमें अपने वीडियो की क्वालिटी को इम्प्रूव करना है, सारा चीज़ मैं आपको बताता हूँ। बट अगर आपके पास wink app नहीं है then इसे आप डाउनलोड कर लेना, गूगल वगैरह से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। मैं यहाँ पे आपको डिटेल में नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि यूट्यूब का कुछ रूल्स हैं जिन्हें मुझे भी फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना सबसे पहले, उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा जैसे कि आप देख सकते हो। Then काफ़ी सारे आपको यहाँ पे फीचर्स या फिर टूल्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि स्टार्टिंग में आपको quality restoration and AI repair देखने को मिल जाता है। इन दोनों की मदद से आप अपने वीडियो का जो क्वालिटी है उसे इम्प्रूव कर सकते हो, इन्हेंस कर सकते हो। कैसे किया जाता है वो मैं आपको दिखाता हूँ, बट बाकी जो टूल्स हैं उनके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि उनका क्या काम है। बेसिकली इनका जो काम है ना वो इनका नाम में ही छुपा हुआ है। जैसे कि ये जो मेकअप टूल है, अभी जो मेकअप टूल है ये खुद बता रहे कि मैं मेकअप कर दूंगा आपकी वीडियो में, आपका फेस वगैरह को थोड़ा स्मूथ गोरा वगैरह कर दूंगा, ठीक है। अगर नेक्स्ट की बात करें फिल लाइट की, तो ये आपके वीडियो में लाइट्स को फिल कर सकता है। टोन, टोन मतलब वही है कि गोरा होगा या फिर काला, मतलब कि फेस अगर थोड़ा डार्क है तो उसे आप ब्राइट कर सकते हो। फिर आपको यहाँ पे एआई रिटच का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आपका जो फेस होगा ना उसे पूरा तरह से ये एडिट कर देगा, मतलब कि सारा आपका फेस वगैरह का जो पिंपल्स वगैरह होगा उसे हटा देगा, फेस को स्मूथ कर देगा, ठीक है। स्टेप बिल्कुल सेम है, जो स्टेप से आप यहाँ पे वीडियो का क्वालिटी को इंक्रीज़ कर सकते हो वही सेम स्टेप से या फिर सेम प्रोसेस से आप ये हर एक टूल को यूज कर सकते हो। आप यहाँ देख पा रहे हो ए आई एनिम का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, वाटर मार्क रिमूवर का ऑप्शन मिलता है, फोर के एंड उसके बाद एक्सपेंशन का ऑप्शन। एक्सपेंशन से बेसिकली क्या होता है ना कि आपका जो छोटा सा इमेज है उसको भी एक्सपेंड करके बड़ा कर देता है, ठीक है। उसके बाद रिमूवल का आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं, मतलब काफ़ी सारे आपको यहाँ पे टूल्स देखने को मिल जाते हैं। इनका क्या काम है वो इनका नाम में ही छुपा हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो अगर आपको इनमें से कोई टूल को यूज़ करने का मन करता है या फिर रिक्वायर्ड होता है then आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। स्टेप बिल्कुल सेम होगा जो मैं अभी आपको करके दिखाने वाला हूँ। जैसे कि अगर आपको अपना वीडियो का क्वालिटी को इन्हेंस करना है, इम्प्रूव करना है, तो आप यहाँ पे क्वालिटी रिस्टोरेशन के ऊपर या फिर एआई रिपेयर के ऊपर क्लिक करना, दोनों में स्टेप बिल्कुल सेम है। आप किसी के ऊपर भी क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे ट्राई now का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपना वीडियो को सेलेक्ट करना है जिसका आप क्वालिटी इन्हेंस करना चाहते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ तो मेरे डिवाइस में जितना भी वीडियोज़ हैं वो सारे आ गए। मैं इसका क्वालिटी इन्हेंस करना चाहता हूँ तो इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो जो भी वीडियो का क्वालिटी आप इन्हेंस करना चाहोगे उसे सेलेक्ट कर लेना। थोड़ा सा यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा एंड आपको रिजल्ट मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। ये हमारी बिफोर की वीडियो जो कि ठीक ठाक लग रही, बट आफ्टर देख सकते हो, आफ्टर का क्वालिटी काफ़ी सही लग रहा है बिफोर के कंपेयर में। देख पा रहे हो क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। आफ्टर का आप यहाँ क्लैरिटी देख सकते हो और बिफोर थोड़ा थोड़ा सा हेजी हेजी या फिर ये बोलो ब्लरिश ब्लरिश लग रहा है, बट आफ्टर काफ़ी सही लग रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इस वीडियो का क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हो। अगर आपको सेटिस्फाइंग रिजल्ट नहीं मिल रहे, मतलब कि उतना अच्छा आपका वीडियो का क्वालिटी इम्प्रूव नहीं हुआ, तो आप यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देना, आपके डिवाइस में ये वाला वीडियो सेव हो जाएगा। उसके बाद फिर से होम के ऊपर क्लिक कर देना। अब यही सेम स्टेप को ना एक बार आप और कर दो। आप यहाँ पे क्वालिटी रेस्टोरेशन के ऊपर आ जाओ, फिर ट्राई now के ऊपर क्लिक कर दो एंड अभी जो आपके डिवाइस में सेव हुआ है जिसका क्वालिटी आपने इम्प्रूव किया था उसे सेलेक्ट कर लो। इसे सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। अगेन प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका है एंड आप यहाँ देख सकते हो ये बिफोर की क्वालिटी जो कि काफ़ी सही लग रहा है, हमने इसे इंक्रीज़ किया था और ये आफ्टर और भी ज़्यादा बेटर हो गया, देख सकते हो इससे भी बेटर हो चुका है आफ्टर पहले वाले से भी, आप यहाँ देख पा रहे हो, ठीक है। मतलब कि जितना बार आप ये प्रोसेस करोगे उतना ही ज़्यादा आपका वीडियो का क्वालिटी इन्हेंस होते जाएगा, इम्प्रूव होते जाएगा। जब आपको लगे कि हाँ अब मेरा वीडियो काफ़ी सही लग रहा है, जब आप सेटिस्फाई हो जाओ, उसके बाद सेव के ऊपर क्लिक करके इसे बस प्रोसेस को रोक देना और नहीं करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे वीडियो का क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हो। I hope आपको समझ आ चुका है कैसे किया जाता है। अब मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ। ये एप्लीकेशन को जब आप यूज़ करोगे, बेसिकली आप इंडिया में हो और ये जो एप्लीकेशन है वो इंडिया में बैन है, ठीक है। तो आप अगर इसे यूज़ कर रहे हो तो कभी-कभी आपको नेटवर्क का प्रॉब्लम आ सकता है, मतलब ये जो क्वालिटी इंक्रीज़ आप कर पा रहे हो वो नहीं होगा, ठीक है। तो उसका सिंपल सा एक सॉल्यूशन है कि आपको कोई वीपीएन से कनेक्ट हो जाना। वीपीएन आपको गूगल प्ले स्टोर में मिल जाता है, यहाँ से कोई सा भी वीपीएन इंस्टॉल करना, गूगल प्ले स्टोर में बहुत सारे मिलते हैं। कोई सा भी इंस्टॉल करके उसे ओपन करके कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके कनेक्ट कर लेना, तो आपको wink app में इंटरनेट का कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये एक चीज़ है जिसे आपको ध्यान में रखना आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो I hope आपको सारा चीज़ समझ आ चुका है, कहाँ से wink app को डाउनलोड करना है, कैसे यूज़ करना है, कैसे इसका वीडियो का क्वालिटी इम्प्रूव किया जाता है wink app में। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।